हेलो बच्चों, हमारे YouTube channel Kamala Academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे वीरों को प्रणाम। यह एक कविता है, इसके लेखक है रमेश दीक्षित जी। कविता है, देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। यह ऐसी धरती है जहाँ पर गंगा जमुना बहती, देश पर मर मिटने की हरदम धुनसी रहती। वीरों के बलिदान से चमका हिंद वतन का तारा, नमस्कार ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। ये आज़ादी नहीं मिली है हमें किसी से भीख में, सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणापण की सीख में। देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। कवि कहते हैं देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्राण मीन्स होता है कि जान, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। प्रणाम मीन्स है नमन और सौ सौ बार मीन्स होता है कि अनेकों बार। कवि इसमें समझा रहे हैं कि जिन्हें देश की मिट्टी का कण कण अपने प्राणों से भी अधिक प्यारा है, ऐसे वीरों को हम बार बार प्रणाम करते हैं। यह ऐसी धरती है जहाँ पर गंगा जमुना बहती, देश पर मर मिटने की हरदम धुनसी रहती। हरदम मीन्स होता है कि हमेशा। यह ऐसी धरती है जहाँ गंगा और यमुना जैसी पवित्र नदियाँ बहती है और यहाँ के लोग देश पर मर मिटने के लिए हरदम तैयार रहते हैं। चमका हिंद वतन का तारा, नमस्कार ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। कवि कह रहे हैं कि वीरों के बलिदान से ही दुनिया में हमारे भारत देश का तारा चमका है। यह आज़ादी नहीं मिली है हमें किसी से भीख में, सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणापण की सीख में। प्राणापण मीन्स होता है प्राणों का बलिदान देना। कवि कह रहे हैं कि यह आज़ादी हमें किसी से भीख में नहीं मिली है, हमने जो कुछ भी सीखा है तो वो अपने प्राणों का बलिदान करके ही सीखा है। देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। जिन्हें देश की मिट्टी का प्रत्येक कण कण अपने प्राणों से भी अधिक प्यारा है, ऐसे वीरों को हम बार बार प्रणाम कहते हैं। इस कविता में कवि ने हमें बताया है कि आज हमारा जो देश आज़ाद है और देश को आज़ाद करने के लिए जो सैकड़ों देशभक्तों ने प्राण दिए हैं, इस कविता के द्वारा उन्हें उन शहीदों और वीरों को प्रणाम किया गया है। ये कविता आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। इस चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.